नमसकार दोस्तों, बोल्ट स्काइब में आपका स्वागत है कभी-कभी ऐसा होता है कि चेहरे की तवचा छिल जाती है और उसमें दर्द भी बहुत होता है इस सरे की समस्याएं कई कारणों से होती हैं जिसे तवचा में कोई रोग हो जाना तवचा का छिलना सामानने बात है और ये किसी भी उम्र में हो सकता है चहरे की तवचा शरीर का सबसे नाजुक हिस्सा होता है अगर चहरे की तवचा ही खराब हो जाए तो पूरा चहरा बरबाद हो जाएगा ऐसे में चेहरे की स्किन का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है चेहरे की तवचा खराब होने पर चिलने पर हो उसे निकाले नहीं ना ही उसके साथ कोई छेड चाड़ करें कुछ घरेलू उपायों के साथ अपने चेहरे की तवचा को आप फी कर सकते हैं लेकिन अगर आपकी तवचा जादा निकल रही है और आपको उस पर जलन हो रही है तो तुरंट डॉक्टर से संपर करें आजकल प्रदूशन के कारण सूरे की ओजोन परत को नुकसान पहुंच रहा है जिससे धर्ती पर भारी मात्रा में अल्टरा वॉयलेट रेज आती है तुर्चा पर इन किरणों का प्रभाव बुरा होता है कई लोगों को संबर्ण की शिकायत होने पर तवचा में जलन होती है और उनके चेहरे से स्किन निकलने लगती है तुर्चा में डिहडरेशन होने पर स्किन ड्राय हो जाती है और वे फटने लगती है अगर आपकी स्किन ड्राय होने लगी है तो आप पानी पी और मॉस्चराइज करें इसके बाद भी अगर आपकी तवचा सही नहीं होती तो कोई संक्रमट या फिर कोई अन्यकारण है इम्यूनिटी इशू तवचा में होने वाली छिलन, कहीं खातक बिमारियों जैसे कैंसर आधी के परणाम स्वरूब भी हो सकती है कई प्रकार की इम्यूनिटी संबंदी बिमारिया होने पर भी तवचा छिलने लगती है अगर आपके साथ ऐसा बार-बार हो रहा है अपने डॉक्टर से सला जरूर ले तो दोस्तों मारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको उमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा कमेंट में जरूर बताएं कि आपको उमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइकन चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले